Gwalior से एक बेहद ही हैरान कर देने वाला मामला सामने आ रहा है, जहां एक निजी विश्वविद्यालय से BA LLB के थर्ड ईयर में पढ़ने वाली छात्र ने किले से कूदकर आत्महत्या कर ली। लड़की का नाम आकृति भदौरिया बताया गया, जो कि अपने बॉयफ्रेंड आदित्य शर्मा से काफी ज्यादा परेशान चल रही थी। बता दें कि लड़का उसे काफी महीनों से चीट कर रहा था, धोखा दे रहा था। दो महीने पहले ही उसने दूसरी लड़की से शादी भी कर ली थी, लेकिन बावजूद इसके लड़का छात्रा से रुपया ऐठा करता था। बताया जा रहा है कि जब छात्रा को उसकी शादी के बारे में पता चलता है तो पहले वो उससे फोन पर झगड़ा करती है, लेकिन बाद में वो यूनिवर्सिटी से सीधे किले पहुंच जाती है, जिसके बाद किले पर ही छात्रा के साथियों ने उसके बॉयफ्रेंड को बुलाया, जिसके बाद वो किले पर पहुंचने के बाद भी उससे लड़ने लगता है। बता दें कि अपना आपा खोई छात्रा ने उसके सामने ही किले की दीवार से छलांग लगा दी और अपनी जान दे दी। बता दें कि आकृति के दोस्तों को इस पूरे मामले के बारे में पहले से ही पता था। जब आकृति साथियों से किले जाने की कहकर निकल जाती है तो उन्हें लगता है कि कुछ गलत कदम ना उठा ले, जिसके चलते वो लोग भी उसके पीछे पीछे वहां पर पहुंच जाते हैं, जहां वो देखते हैं कि आकृति मंदिर परिसर में किले की दीवार पर बैठी हुई रो रही थी। तभी साथियों ने आदित्य को फोन कर बुलाया, जिसके बाद आदित्य भी अपने दोस्त के साथ यहां पहुंचता है। यहां पहुंचने के बाद आदित्य उससे झगड़ा करने लगता है, जिससे जिससे परेशान आकर आकृति ने उसी के सामने किले की दीवार से छलांग लगाकर अपनी जान दे दी। ये सब देखने के बाद आपको बता दें कि आदित्य वहां से नौ दो ग्यारह हो गया। जी हां, वो फरार हो गया। फिलहाल पुलिस ने युवती के शव को तलहटी से निकालकर पोस्टमार्टम के लिए भेजकर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। परिजन लगातार लड़के पर आरोप लगा रहे हैं कि उसी ने ही आकृति को धक्का लगाया हो। फिलहाल आदित्य फरार बताया जा रहा है और साथ ही परिजन भी लगातार किले की सीसीटीवी कैमरों की रिकॉर्डिंग निकालने की बात कर रहे हैं, जिससे पूरी हकीकत जल्द से जल्द सामने आ सके। बहरहाल आपका क्या कहना है इस खबर पर, यह हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए India News के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ बने रहें।